हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल संपूर्ण English में। तो आज की इस वीडियो में हम LNMU PART-2 English Honours Paper 4 से रिलेटेड कुछ ऐसे क्वेश्चन को देखेंगे जो 2020 के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे मैं जितने भी क्वेश्चन आपके बीच लूँगा आप उसको किसी भी हालत में ज़रूर प्रिपेयर कर लेना, क्योंकि ये क्वेश्चन 99% क्वेश्चन यहीं से आएगा। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कौन कौन से ये क्वेश्चन है जो कि 2020 के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि LNMU PART-2 English Honours Paper 4 का जो Examination होता है वहां पे टोटल 5 क्वेश्चन आते हैं। उस 5 क्वेश्चन में से पहला क्वेश्चन जो होता है ये एक्सप्लेन करने वाला होता है, और एक्सप्लेन करने वाला जो क्वेश्चन होता है ये आपके पास 4 क्वेश्चन होता है एक्सप्लेन करने वाले में, यानी क्वेश्चन फर्स्ट में आपके पास 4 क्वेश्चन होता है जो कि ए बी सी और डी 4 भागों में बटा हुआ होता है और चारों में एक एक करके अल्टरनेटिव ऑप्शन होता है। अगर बात की जाए दूसरे क्वेश्चन का, और सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एक्सप्लेन करने वाला जो क्वेश्चन है यहाँ पे मैं आपको यहाँ पे कुछ इसके बारे में नहीं बताऊंगा, इसके लिए मैं स्पेशल वीडियो बहुत ही जल्द लाऊंगा जिसमें आपको बताऊंगा कि एक्सप्लेन करने वाले क्वेश्चन को किस प्रकार से टैकल करना है ताकि आप अच्छे स्कोर इस सेक्शन में कर सकते हो। अगर बात की जाए दूसरे क्वेश्चन का, तो जैसे मान लीजिए दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, चौथा और पांचवा, इसका syllabus बटा हुआ है। Syllabus के लिए आप वीडियो देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। अगर बात की जाए मान लीजिए अगर दूसरा क्वेश्चन अगर Wuthering Heights से आता है, Wuthering Heights Novel जो है Emily Bronte का, अगर वहां से अगर क्वेश्चन आता है तो किस प्रकार से क्वेश्चन आ सकता है, तो ये क्वेश्चन इस प्रकार से आ सकता है, write a note on the atmosphere of the novel Wuthering Heights, या फिर और करके आ सकता है आपके पास comment on the narrative art of Wuthering Heights. और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसी में, ये जितना भी मैं 3 यहाँ पे लिया हूँ, 3 में से 2 तो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा है, और कोई आए ना आए मैं आपको बता दूं कि अगर कोई क्वेश्चन आप प्रिपेयर करो ना करो, लेकिन हेथक्लिफ का कैरेक्टर Wuthering Heights में जरूर कर लेना, क्योंकि मैं यहाँ पे 99 नहीं 100% मैं कह रहा हूँ कि कोई क्वेश्चन Wuthering Heights से आए ना आए, लेकिन हेथक्लिफ का कैरेक्टर जरूर आएगा। और क्वेश्चन किस प्रकार से आ सकता है, तो ये आएगा sketch the character of Heathcliff. और हेथक्लिफ किसका कैरेक्टर है, तो Emily Bronte द्वारा लिखा गया जो Novel है Wuthering Heights, इसका एक बहुत ही मेजर कैरेक्टर है। अगर बात की जाए दोस्तों दूसरा का, अगर मान लीजिए अगर दूसरा क्वेश्चन अगर, अ, far from the madding crowd से आता है, तो far from the madding crowd में इस प्रकार से क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है, discuss far from the madding crowd is a romantic pastoral comedy, और discuss far from the madding crowd as a romantic pastoral comedy. और करके आ सकता है how did Fanny take her revenge in the novel far from the madding crowd. अगर बात की जाए दोस्तों अगर चौथा क्वेश्चन का, तो चौथा क्वेश्चन में आप, मैं आपको बता दूं कि चौथा क्वेश्चन जो होता है ये एस्से सेक्शन से आता है। यहाँ पे आपके पास, अ, 2-3 ऑप्शन होता है और उनमें से किन्हीं एक पे आपको, शॉर्ट नोट लिखना होता है, यानी कि दे रखा है question bring out the ideas contained in any one of the following, यानी आपके पास कौन कौन से ऑप्शन रहेगा, कोई भी ऑप्शन रहे लेकिन कोई क्वेश्चन आए ना आए, लेकिन ये तीन आप किसी भी हालत में प्रिपेयर कर लेना। कौन कौन, beautifs, dream children, on superstition, ये तीन ऐसे क्वेश्चन है जो मैं तो कह रहा हूँ कि ये इनमें से एक दो क्या तीनों का तीनों आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा अगर तीन ऑप्शन आता है एग्जामिनेशन में तो। तो इसलिए आप किसी भी हालत में इसको तैयार कर लेना। अगर बात की जाए दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच की, तो क्वेश्चन नंबर पाँच में आपके पास इस प्रकार से क्वेश्चन आ सकता है, write a critical appreciation of any one of the following, यानी या फिर इस प्रकार से आ सकता है या फिर और करके क्वेश्चन आ सकता है। तो इसमें दो प्रकार से क्वेश्चन आता है। मान लीजिए एक तो क्वेश्चन आ जाता है और हर क्वेश्चन में और करके ऑप्शन आता है, तो कोई क्वेश्चन आए ना आए, The Kite जो है, अब मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि The Kite आप किसी भी हालत में प्रिपेयर कर लेना। अगर टाइम हो तो the basement room इसको कवर कर लेना, अगर टाइम नहीं है तो इसको छोड़िए, किसी भी हालत में आप The Kite को ज़रूर प्रिपेयर कर लो। और दोस्तों यहाँ पे जितने भी मैं क्वेश्चन आपको बताया हूँ, या फिर The Kite हो या फिर On Superstitions हो, Wuthering Heights हो, सारा का वीडियो मैं बना चुका हूँ और सारा का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और दोस्तों चलिए मैं कुछ इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे करता हूँ। जैसे मान लीजिए अगर कोई क्वेश्चन, मान लीजिए जैसे दूसरा क्वेश्चन ही देखिए, अगर Wuthering Heights से क्वेश्चन आता है तो मैंने आपको तो सबसे पहले बता दिया कि कोई क्वेश्चन आए ना आए, हेड क्लिप तो रहेगा ही, लेकिन सपोज मान लीजिए मैं यहाँ पे नहीं मान लूँगा क्योंकि ये क्वेश्चन आएगा ही, लेकिन मान लीजिए अगर अगर बात की जाए मैं तीसरा क्वेश्चन का, far from the madding crowd, मान लीजिए far from the madding crowd में जो मैं यहाँ पे आपको दिया हूँ, अगर बाई दी भी अगर नहीं आए, यहाँ तो मैं बोल रहा हूँ नाइन्टी नाइन परसेंट आ जाएगा, लेकिन मान लीजिए अगर क्वेश्चन नहीं आएगा तो किस प्रकार से आपको प्रिपेयर करना है, तो इसके लिए आप जो मैं आपको नोट दिया हूँ, या फिर अगर आपके पास नहीं है तो अपना व्हाट्सअप वीडियो के डिस्क्रिप्शन वीडियो में कमेंट करना, मैं आपको वहाँ पे प्रोवाइड कर दूंगा आपको मैसेज के थ्रू। तो आप करना क्या, तो कोई भी क्वेश्चन आए far from the madding crowd से, मैं जो चार से पाँच पेज का जो इस पे नोट बनाया हुआ हूँ सिंपल लैंग्वेज में, आप उसको प्रिपेयर कर लेना समरी को, और कोई भी क्वेश्चन आए far from the madding crowd से उसको आप वहाँ पे डायरेक्ट लिख देना, क्योंकि क्वेश्चन जो होते हैं और वही समरी से उठा के आए होते हैं, और ऐसे भी किसी प्रकार के क्वेश्चन आए समरी को ही कंक्लूड करना होता है उस आंसर में, तो वहाँ से आप इजीली कर लोगे। तो इसीलिए किसी भी क्वेश्चन को जितना मैं बता दिया हूँ उसको तो आप किसी भी हालत में प्रिपेयर कर लेना ही, लेकिन मान लीजिए अगर बाई चांस अगर आप इसको भी नहीं कवर कर पाते हो, कवर कर लेते हो, तो कम से कम मैं जो आपको नोट दिया हूँ उस नोट को प्रिपेयर कर लेना, समरी सिर्फ प्रिपेयर कर लेना, क्योंकि समरी आपको प्रिपेयर रहेगा तो आप किसी भी क्वेश्चन का आंसर आसानी से दे सकते हो। और जितने भी वीडियो यहाँ पे मैं पिछले वीडियो में बताया हूँ उस सारे का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, क्योंकि वो सारा वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कि LNMU PART-2 से रिलेटेड है। और दोस्तों बहुत ही जल्द मैं आ, पहला क्वेश्चन जो होता है एक्सप्लेन करने वाला, उस पर मैं बहुत ही जल्द वीडियो ला रहा हूँ, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी मददगार साबित हो सकता है, क्योंकि एक्सप्लेन करने वाला क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छे मार्क्स का होता है। तो अगर आप वहाँ से अगर उस वीडियो को देखोगे तो काफ़ी हेल्प मिलेगी आपको। और दोस्तों अगर पेपर थ्री का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगर आप देखना चाहते हो तो उनका भी वीडियो मैं बना चुका हूँ, इसके लिए आप डिस्क्रिप्शन में चेक करना, वहाँ पे आपको पहला ऑप्शन पे ही वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करता हूं और आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ हमारे इस चैनल संपूर्ण English को सब्सक्राइब करना। ये हमारा संपूर्ण English चैनल का लोगो है। तो दोस्तों इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।